उदित राज नियूज सब पर नजर सब की ख़बर नमस्कार आप देख रहे हो उदित राज नियूज आज की तमाम बड़ी ख़बर को साथ मैं हूपिंग की आई ही डाल दे नजर आज की कुछ खास ख़बर को पर रामानंद जो संप्रदाय है उसका अगर ये मंदिर है तो चंपतराय वहाँ पर क्यों है वहाँ पर और दूसरे लोग क्यों है तिरे लोग हटें और हट करके रामानंद संप्रदाय को संपें प्रतिष्ठा के पहले संप दें रामानंद संप्रदाई की लोग ही माप्रतिष्टा करेंगे हमें मंजूर है हम इंटी मोदी नहीं है लेकिन हम इंटी धर्मशास्त्र भी नहीं होना चाहते है अब देखिए बात यह है यह कब कहा उन्होंने कल वक्त अब आ गया चारों संक्राचारी के बहिसकार की बात चली न उसके संदर में उन्होंने अपना नया संदर चारों संक्राचारी वहाँ पर नहीं जा रहे है कारण क्या है क्यों नहीं जा रहे है किसी रागत द्वेश के कारण नहीं बलकि संक्राचारियों का ये दाइत्व है कि वो शास्त्र विधी का पालन करें और करवाएं अब वहाँ पर शास्त्र विधी की उपेक्षा हो रही है सबसे पहली उपेक्षा क्या है कि मंदिर अभी पूरा बना नहीं और प्रतिष्ठा की जा रही है कोई ऐसी परिस्तिती नहीं है कि अपने को अचानक कर देना पड़े देखो किसी समय 25 दिसंबर की रात को वहाँ पर मुर्तियां रख दी गई थी वो एक परिस्तिती थी कि रात को 12 बजे जा करके उसकर करके रख दिया राम चेंदर दास परमहन साधी लोगों ने उस समय के जो वहाँ के कलक्टर थे नयर सहाब के सहयोग से और उसके बाद 1992 में धाशाट आया गया उस समय कोई मुरत थोड़े देखा जा रहा था उस समय जैसी परिस्तिती थी उसी में आनन पानन में तंबू अपतान करके बगवान की मुर्ति गायब हो गई थी उसको फिर उनके राजा सहाब के घर से उनके दादी जी की मुर्ति मांग करके उसको ला करके रख दिया गया उसकी पूजा होती रही किसी ने परसन उठाया किसी शंकराचारी ने ने परसन उठाया कि भाई ये क्यों कि या जा रहा है मुरत नहीं है क्योंकि उस समय परिस्थिती थी लेकिन आज ऐसी कोई परिस्थिती नहीं है कि हमको ज़रूरी हो गया कि आज बाइस तारीक कोई कर दें आज तो हमारे पास पूरा मौका है हम अच्छे से बना करके प्रतिष्ठा कर सकते हैं लेकिन फिर भी अधूरे मंदिर में प्रतिष्ठा कर दी जा रही है तो ये हम कैसे स्विकार कर ले ये हमको कहना ही पड़ेगा पूछे जाने पर कि ये ठीक नहीं है अब यही हम कह रहा है तो हमको कहा जा रहा है कि ये लोग तो बिरोधी हैं एंटी मोदी है इसमें एंटी मोदी की क्या बात है हम एंटी मोदी नहीं है लेकिन हम एंटी धर्मशास्त्र भी नहीं होना चाहते धर्मशास्त्र के according ही हम चलना चाहेंगे और अपने जनता को भी चलाना चाहेंगे क्योंकि हमको धर्मशास्त्र से पुन्य पाप का बोध होता है राम हैं ये किसने हमको बताया हमारे धर्म शास्त्र ने हमको बताया राम की पूजा करने से तुम कृतिक्रते होगे ये किसने हमको बताया ये राम ने हमको बताया इसलिए उसी शास्त्र से जिस साथर से हमने राम को जाना उसी साथर से उनकी प्रतिष्ठा की विदी भी हम जानते हैं और उसी अनुसार हम करने हमारी बात दयता है तो इसलिए कोई भी शंकराचारी चार शंकराचारियों में से वहां नहीं जा रहा है अब जब यह बात सारवजनिक कोई है तो अब इसको काउंटर करने के लिए वो ये चंपत राय जी कह रहे हैं कि शंक्रशारियों की यहां जरूरत नहीं है क्योंकि यह तो रामानंदा संप्रदाय के लोगों का स्थान है तो सवाल यह है कि रामानंदा जो संप्रदाय है उसका अगर यह मंदिर है तो चंपत राय वहाँ पर क्यों है यह हमको बताएं फिर वहाँ निप्रिंद मिश्रा क्यों है फिर वहाँ पर वो राजा सहाब क्यों है फिर वहाँ पर वो चवपाल क्यों है जो भाजपा का पटना का चुनाव लड़ने वाला विक्ति है वहाँ प प्रतिष्ठा के पहले संप दें, रामानंद संप्रदाई के लोग ही महाँ प्रतिष्ठा करेंगे, हमें मंजूर है, ट्रस्ट में सारे लोग त्याक पत्र दें, रामानंद संप्रदाई के जो सादू महात्मा है, रामानंद संप्रदाई के जो आचारी है, उनको ट्रस्ट को की है कि सादू संतों को हटा करके ये कारे करता लोग वहां पर बैठे हैं और सादू संतों में बेद डालने की बात कर रहा है जब चंदा ले रहे थे उस समय क्यों नहीं ये गोशित किया कि ये रामानंद संप्रदाय का मंदिर है रामानंद संप्रदाय के लोग देते उस समय ये स्पश्टता क्यों नहीं की आपने पूरे देश से हर हंदुस्तानी से हर रामभक्त से वो किसी भी संप्रदाय का हो उससे चंदा लिया और उस चंदे की उपर आप ट्रस्टी बन करके बैठे और बैठने के बाद आप कह रहे हैं कि अगर आप में थोड़ी भी नहीं तिकता बची हुई है तो त्याग पत्र दीजिए और रामानन संप्रदाय के साथुओं को ट्रस्ट सोंपिए हम बहुत कुछ होंगे आपका भी धन्यवाद करेंगे और रामानन संप्रदाय के लोग उनका तो हई है कोई बाती नहीं है ये जो मंदिर है एक तरफ आप कहते हो कि एराष्ट्र मंदिर बन रहा है आपी के शब्द है बगदव वीडियो कहीं चैनल पर खोजना पड़ेगा कि एराष्ट्र का मंदिर बन रहा है और एक तरफ आप कहते हूं कि केवल रामनन संपदाय का मंदिर है कहां गई हिरदय की विशालता क्या राम जी के इस मंदिर में जिसके लिए 500 सालों तक सबने संगर्स किया है जिसके लिए संकराचार जी ने पैरोकारी की है आप तो आये नहीं कोर्ट में लड़ने के लिए और अब आप वहाँ पर बैठ करके इस तरह से बेदभाव सनातन धर्म के अंदर हिंदु धर्म के अंदर बेदभाव डालने की कोशिश कर रहा है नहीं ये गलत है ये मंदिर समस्त सनातन धर्मियों का है ये मंदिर समस्त हिंदुओं का है और अगर नहीं है आपकी बात हम मानने के लिए तयार है कि चलो रामानंद संप्रदाय का है तो तुरंत ये ट्रस्ट के जितने लोग हैं त्याक पत्र दें आपके सहित और रामानंद संप्रदाय के जो आचारी हों और उनके जो सादू संत हों विशेश करके निर्मोही अखाड़ा निर्मोही अखाड़ा ही वहाँ पर पहले पूजा करता रहा है तो उसको पूजा कादिकार दीची आप अलग से पूजारी क्यों भरती कर रहा हैं पिर पुझी तराज ज्योज सब पर नजर सबकी खमर